बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। आज हम आपकी खिदमत में फिर से हाजिर हैं बहुत ही डिलीशियस और करारी झटपट से बनने वाली nimko की रेसिपी के साथ। तो चलिए फिर बिना टाइम ज़ाया के इस ज़बरदस्त रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। बहुत ही आसान और झटपट से बनने वाली nimko की रेसिपी के लिए हमने यहाँ पे दाल मूंग ली है, 1 कप और 4 खाने के चम्मच हमने ये ली है। अभी हमने इसको धोया नहीं, अभी हम आपको नज़दीक से दिखाते हैं। ये देखें, जब हम इसको धोएंगे अच्छी तरह से ये माशाल्लाह साइज़ में डबल हो जाएगी। तकरीबन 4 से 5 घंटे के लिए भिगोएंगे। तो जी यहाँ आप देख सकते हैं कि हम इसको भिगोए हुए 4 से 5 घंटे गुजर चुके हैं। आप इसको ओवरनाइट के लिए भी भिगो सकते हैं। अभी हम आपको नज़दीक से दिखाते हैं कि ये माशाल्लाह साइज़ में भी डबल हो चुकी है। ये देखें माशाल्लाह। इसी दौरान चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ये बिल्कुल फ्री है। एक खूबसूरत सा बाउल लेंगे और उसके अंदर स्ट्रेनर रखेंगे और जिस दाल को हमने 6 घंटे के लिए भिगो के रखा था वो इसमें ऐड कर देंगे। इजाफी पानी जो है हम इसको रिमूव करेंगे। ये माशाल्लाह बहुत ही झटपट से बन के तैयार हो जाती है। इसके लिए आपको कोई घंटों किचन में खड़े होने की ज़रूरत नहीं है। माशाल्लाह से ये 5 मिनट में बन के तैयार हो जाएगी। यहाँ आप देख सकते हैं कि हमने इसका अच्छी तरह से पानी निकाल दिया। अब हम रुमाल लेंगे और उसको काउंटर पर फैला देंगे और इस तरह से हम इसके ऊपर दाल ऐड करके इसको अच्छी तरह से फैला के एक दूसरे रुमाल से हम इसको अच्छी तरह से खुश्क करेंगे। ये स्टेप करना बहुत ज़रूरी है, इसको आपने बिल्कुल भी मिस नहीं करना। और साथ ही आज की हमारी ये झटपट से बनने वाली moong dal nimko की रेसिपी इंशाल्लाह आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो आपने हमारी वीडियो को कंप्लीट वॉच करना है, स्किप किए बगैर। खुश्क अच्छी तरह से करना है ताकि जब हम इसको फ्राई करें तो इसके छींटे ना उड़ें। साथ ही यहाँ आप देख सकते हैं कि हमने कढ़ाई में कुकिंग ऑयल ऐड करके इसको अच्छी तरह से गर्म किया है। ऑयल को बहुत ही अच्छी तरह से हमने गर्म करना है। चाहे तो दाल को इस तरह से फ्राई कर लें, चाहे इस तरह से ऐड करके आप इसको फ्राई कर सकते हैं। साथ ही यहाँ आप देख सकते हैं कि ऑयल अच्छी तरह से गर्म है तो इसके बबल्स आना शुरू हो गए हैं। दाल को कढ़ाई में ऐड कर लेने के बाद हम एक स्पैचुला की मदद से इसको हिला लेंगे। इसको हमने इतना फ्राई करना है कि जब बबल्स ख़त्म हो जाएं और दाल खुद ब खुद ऊपर आ जाए तो हमारी दाल माशाल्लाह से तैयार होगी फ्राई होके। और दाल को तकरीबन 5 से 6 घंटे अच्छी तरह से 3 से 4 पानी से धोने के बाद दाल जो है वह पानी को अपने अंदर अब्जॉर्ब करती है, जिसकी वजह से दाल फूल के साइज़ में डबल हो जाती है। साथ ही यहाँ आप देख सकते हैं कि माशाल्लाह से हमारी दाल जो है फ्राई होकर तैयार है। अब हम इसको निकाल लेंगे, इसके बबल्स ख़त्म हो गए और दाल खुद ब खुद ऊपर आ गई है। ये देखें माशाल्लाह रेसिपी स्टेज पर ज़रा सी भी अच्छी लगे तो प्लीज़ इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर किया करें। आपका एक लाइक हमारे लिए बहुत कीमती है। अब हम इसको टिश्यू पेपर के ऊपर फैला देंगे ताकि इजाफी ऑयल जो है वो टिश्यू पेपर अपने अंदर एब्जॉर्ब कर ले।
बिल्कुल इस तरह से एक बाउल में हम इसको ऐड करेंगे और साथ ही हम इसके ऊपर नमक ऐड कर देंगे हस्ब ज़रूरत, और इसको ऐड करके हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अच्छी तरह से मिक्स कर लेने के बाद हमने जो nimko फ्राई की है उसके ऊपर उसको ऐड कर देंगे और उसका भी हम मिक्स करेंगे। फिर हम फाइनल लुक की तरफ आएंगे। तो जी माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही crispy क्रंची moong dal nimko बनके तैयार है। आज की हमारी ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएं और आप इस झटपट से बनने वाली रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। इसके साथ ही जी मिलते हैं इसी तरह की आसान ज़बरदस्त रेसिपी के साथ। खुश रहें, आबाद रहें। अल्लाह पाक आपका हामी नासिर। अल्लाह हाफिज़।